हलो फ्रंट्स मैं हूं अमरेंद और आप सभी का हमारी यूटू चैनल पाल टीनिंग पड़ साल में स्वागत हैं दोस्तों आज में लोग पढ़ेंगे मैंटर के बारे में इस्टेट आप मैंटर जो हता तीन प्रकार का होता है पहला है सालिड इस्टेट दूसरा है लिकुड हमारे भी फाई मतलब दर्वीत हो सकते हूए कि वहां वास होता है आजसे लोग गयस काते हैं jap 10 तूसरा रियल घैस है ऑब हम बात करते हैं van a century the 81 गैसALKरे को travelled लोग बोलेंगे किसी guest को तुम उ法 connect manager present है ideal gas के लिए पहला कंडिशन की ideal cGnome molecular force of attraction or repulse मतलब जो ideal gas होता है इसके molecules के बीच में कोई attraction या responder force करे नहीं करता यानि कि कोई आ मतलब जो आइडियल गैस होता है इसे द्रवित नहीं किया जा सकता है तीसरा है ओवेज एसे आप कामन रूल्स गवर्निंग चेंज अब इस प्रापर्टी कुछ कामन रूल को फालो करते जैसे पीवी इक्वल टू आर्टी को फालो करता है यह इक्वल टू एक्वल टू सब्सकश्टब आफिये जीरें घ्लाइगेटी आगे बात करते हैं दोस्तों यहां पर प्रेसर है यहां पर प्रेशर है यू कि आ इंटरनल इंटर्न उनर्जी है अध्य टमटेचर हो गया और जो हो मतलब रियल गास के लिए होता है, specific heat जो होता है, vary करता है temperature के साथ, however, over reasonable range of temperature, this variation is very-very low. लेकिन बहुत high range के temperature पर जो होता है, यह variation जो होता है, बहुत कम होता है. This leads to the concept of perfect gas और इसी से जो है, perfect gas का concept जो है, मिलता है. तो perfect gas क्या होता है, perfect gas is an ideal gas and has constant value of Cp and Cv, where is your temperature? मतलब perfect gas होता है, जिसके लिए Cp और Cv का value जो होता है, constant होता है, temperature में variation के करण. यानि कि अगर temperature का value बढ़े या घटे, तो उस दवरान Cp और Cv का value क्या होता है, constant अगर रह रहा है, तो उस gas को में लोग perfect gas बोलते हैं. Cp क्या होता है, Cp होता है, specific heat at constant pressure, specific heat at constant pressure, मतलब इस्थिर दाब पर विसिश्ट उस्मा, और Cv क्या होता है, specific heat at constant volume, यानि कि इस्थिर आयतन पर विसिश्ट उस्मा, मतलब Cp और Cv का value होता है, temperature की vary करने से इसका मान जो होता है, ऐ परिवर्थित रहता है. अब बात करते हैं, gas और vapor में डिफरेंस क्या होता है, तो gas और vapor में डिफरेंस की बात करें, इसकी आसान परिवासा की बात करें, Vapors can be liquidify easily, but gases can not be liquidify easily, मतलब वह gas ये वस्ता जो आसानी से दरवित हो जाती है, उसे हम लोग vapor काते हैं, और वह gas ये वस्ता जो आसानी से दरवित नहीं होती है, उसे हम लोग gas काते हैं, दूसरे definition होती है, critical temperature के आधार पर, critical temperature के आधार पर definition क्या होती है, vapors and gases, बोथ हर gases state, मतलब वास पर gas क्या हैं, दोनों जो है gas ये वस्ताएं हैं, इप temperature आप gas ये substance is more than its critical temperature, ये किसी gas ये वस्ता का जो temperature होता है, उसकी क्रांतिक तापमान से जादे होता है, तो इसे gas काते हैं, अधर वाज वेपर, यानि कि वह gas ये वस्ता जिसका तापमान, उसकी क्रांतिक तापमान से जादिक होता है, उसे gas काते हैं, और वह gas ये वस्ता जिसका तापमान, उसकी क्रांतिक तापमान से कम होता है, उसे वेपर काते हैं, अब बात करते हैं, गैस ला, गैस ला जो होते कि आप कांस्टेंट टंप्रेचर अर्डड तुम्स आप आइडियल गैसी इनुवर्सली प्रोपोरिशनल टूइट्स प्रेसर यानि की इस तिर ताक्मान पर किसी आदर्स गैस की इस्थिर आएतन का जो इस तिर आएतन होता है उसके दाब की जो है वितकृपाती होता है यानि कि temperature जो होगा इसके लिए temperature constant होगा और mass भी क्या होगा fixed होगा क्योंकि कह दिया है कि volume फिक्ष्ट mass तो यहां पर mass भी क्या होगा fixed होगा तो इसके लिए V जो समानुपाती होगा 1 by P कि तो यहां से PV equal to constant आ जाएगा तो PV equal to constant तो यानि कि P1 V1 equal to P2 V2 तो इस पर यहां में नुमेरिकल भी आ सकता है और इसके डियाग्राम की बात करें तो यह इसका पीवी डियाग्राम बना हुआ है तब पीवी डियाग्राम में यानि कि pressure जो है volume के जो है ब्यूत करन पाती है यानि कि pressure का value घटेगा तो volume क्या करेगा वैरी करेगा और ideal gas के लिए जो process हो रहा है इसको हम लोग आइपरबॉलिक प्रासिस भी काते हैं तो बात कर्ते हैं चाल्षला का चाल्षला क्या होता है चाठल love at constant pressure volume of fixed mass of ideal gas is proportional to its absolute temperature यानि कि स्थिरदाप पर किसी आदर्स 주는 के निशितमात्रक जो आयतन होता है उसके परमताप के समन पाती होता है यानि कि यहां पर क्या है इसा संबाना इसका डाइगराम कि बात करें यह हमारा to की बीच में बना यहां पे क्या है प्रेशर गांस्टेंट है और यहां प्सक्राब यह जीरो होगा यहां से शुरू होगा मतलब जो हमारा Kelvin में होगा तो यहां पर क्या हो जाएगा माइनस 213 degree Celsius होगा तो इसका जो डाइगराम होगा यह वाला हमारा डाइगराम होगा वालिम और temperature जो हमारा Celsius में रहेगा आगे बात करते हैं गेल उस्याइक लगा क्या होता है एट कांस्टेंट वाल्यूम प्रेशर आप फिक्ड मास आप आडियल गैस इस प्रपोर्शनल टू इट्स अप्सुलूट तंप्रेचर यानि कि इस तिरायतन पर किसी गैस की किसी आदर्स गैस की निश्चित मात्रा को जो दाव होता है उसके परमताप के समनपाती होता है या तू तीनों नियम में सबसे important है कि हमारा जो बॉयल फ्ला होता है तरएसल हम्हारा प्रेशर कांस्टेंट होता है याद घ्ली करेंट हो लंग्र फेसने बात एक प्रेक्टर सेसलेसर में और बात करें थो अगला प्रेक्टिक इक्वेशन आप स्टेट फार एन आडियल गैस मतलल लाचछड़ी गैस समीकरण क्या होता है तो हम यादते हैं फार फिक्ड मास आप एन आडियल गैस की निश्चित मत्रा के लिए जो होता है चार्फिला के कारडिंग वी समानुपाति टी होता है अगर वाईल जला की बात कर यूनिट मास्ट के लिए जो हमारा वालियुम होगा capital v जो हमारे यहां पर total volume ए, small v जो specific volume है और small v बराबर होता है capital v upon m इसको specific volume करते है small v को और यह होता है किसी पदार के हीकाइद रभइमान का जो आयतन होता है, उसी को हम क्या कहते हैं, specific volume यहां से दिखेंगे unit mass के लिए जो हमारा capital V होगा इस मालवी के बराबर होगा तो यहां से Pb upon T equal to R आ गया यानि Pb बराबर RT तो यहां से हमारा आ गया Pb equal to RT जहां यह वी है क्या वी जो है यहां पर specific volume है R क्या है प्रेक्षिक गेस constant है T क्या है absolute temperature है और P क्या है pressure है कर हम total volume total के फार्म में हम लिखेंगे यहां पर इसमाल वी जो है specific volume अगर टो लिखेंगे तो capital V के फार्म में तो हो जाएगा Pb equal to R त तो PV बराबर R त कभ होगा जह हमारा हम लोग जानते आगर यह वाली बेलू करेंगे तो हमारा पीवी एकल टू यमार्ट आ जायेगा आगे बात करते हैं कुछ निश्कर से निकलते हैं से निस्कर के निकलिदा कि जो और QA is called characteristic gas or a specific gas constant which is fixed for a particular gas जो कि किसी एक निश्चित gas के लिए क्या होता है इस्तिर होता है but changes for different gasses लेकिन अलग-अलग GAS-ो के लिए R का मान्ट क्या होता है? अलग-अलग होता है या या आर जो होता है R को लाच्षडी gas इस्तिरांग काते हैं या characteristic gas constant काते हैं और इसका मान किसी particular gas के लिए एक होता है, जबकि अलग-अलग gas हो के लिए इसका मान क्या होता है, अलग-अलग होता है, यानि कि अगर oxygen की बात करे तो हर एक oxygen के लिए हमारा R का value क्या होगा, सेम होगा, nitrogen के लिए बात करे उसका अलग होगा, करबंडाय oxide की बात करे तो उसका लेकिक अगर सबका ूपस में तुलना करें तो सबका कें अलग अलग होगा लेकिन पर्टिकुलर की बात करें उसका मां चैन्ट होगा अब यंट आप आर की बात करें तो थाは थे by LIKE डिंट तो सब जब यम होगा तो याँ से देखेंगे एक मीटर स्क्वाइर हैं मीटर क्यूब जायेगा यहां जैसे न्यूटन सब्सक्राइब काने अग्यों किस्के करते हैं हम बात करते हैं relation between characteristic gas constant and universal gas constant तो characteristic gas constant को generally R से दर साते हैं और universal को जो होता है RU से दर साते हैं अगर दोनों को एक साथ रिप्रेजन्ट करना हो तो हमारा जो R बरावर होता है RU अपानियम होता है जो यहां पे M क्या है molecular weight of gas तो molecular weight of gas है और RU क्या है RU का जो value होता 8344 जूल पर केजी मूल के लिए और इसका मान जो होता सभी gas के लिए क्या होता है एक समान होता है यानि कि अगर किसी भी gas के लिए अगर हमको R का value निकालना है तो उसके molecular weight से क्या करतेंगे भाग दे देंगे तो उसके लिए हमारा value आ जाएगा तो oxygen के लिए जो molecular weight होता 32 तो 32 से बाग देगे तो यह oxygen के लिए और कमान आ जाएगा ऐसे सब पोच कि किसी और गैस के लिए अगर हम बात करें तो मालेजे हम CO2 के लिए और कमान निकाल ले हैं अब आता है कि इसको अरेंज करने के लिए कई सारे गैस दे देगा और उसमें कहेगा असेंडिंग आडर या डिसेंडिंग आडर में कैपिटल आर को अरेंज करिए और वही क्रम या रोही क्रम में तो उसके लिए करते क्या है हम लोग यहां पे देख रहे हैं जो आर है जो यहां पे आर की वैलू है वो क्या है वित्कुमान पाती है वनबटे यम की यानि यम क कमान होता है O2 के लिए 32 और CO2 के लिए क्या होता है तो इसके काड़िन देखेंगे हमारा यम कमान जो 44 के लिए जादे है तो अगर आर की बात करें तो आर जो होगा CO2 के लिए क्या होगा कम होगा क्योंकि यम कमान क्या है जादे है तो दो गैसों में अगर आरो ही और और ही क् हमें निखना रहे गा तो हम लोगों वहां पर देखेंगे किस गैस के लिए.. एम का वैलूद का-वैलू जादे है उस गैस के लिए जो हमारा र का वैलूद कीया होगा सबसे कम होगा दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईए गर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पे नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत हो देगा थैंक्यू दोस